हेलो एवरीवन वेलकम टू मैस्टडी गुरू आज की स्वीडियों में हम सीखेंगे प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग आउट्पूट लेवल जो है वह कैसे फाइंड करते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए ताके यह नुमेरिकल आपको अच्छे से समझ आ जाए देखो उसने बोला है कि जो कोस्ट फंक्शन है वह 40 प्लस 12 एक्स एंड जो डिमांड फंक्शन है वह पी एक्वल टू 60 वाइस 3 एक्स है तो हमने फाइंड क्या गरना है प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग एक्पूट लेवल तो इस तरह का सम करने के लिए हमने क्या गरना है कि ऑसने मनोपॉलिस्ट बोला है तो सबसे वह याद करो मोनोपॉलिस्ट का इकुलिब्रियम कंडिशन जो है वह हम क्या गरते छहते हैं एक्प्वल 이번 की तो एम्मेर के लिए हमें सब से पहले पाइलिए है ना MC के लिए TC चाहिए MR के लिए हमें TR निकाहना पड़ेगा लेकिन जो MC marginal cost के लिए जो total cost है वो मारे पास available है already यह जो given function है यह total cost का ही है तो marginal कैसे निकालते है total की derivation करके मतलब जो marginal cost है वो तो हमारी simply निकलाएगी इसकी derivation करेंगे c equal to 40 plus 12 x की तो MC आ जाएगी 12 with respect to x derivation करके अब हमने total revenue कैसे निकालना है total revenue निकालने के लिए P multiply वे क्यों करते हैं ठीक है तो P P क्यों मतलब की x c x and क्यों similar है ठीक है यह आगे आपके पास 60 x minus 3 x के ठीक है तो आ जाएगा 60 minus 3 2 का 6 है ठीक है यह हमारे पास एम्मर आ गया अब आगे क्या करना है हमने एम्मर भी आ गया MC भी आ गया अब इन दोनों को हमने क्या करना है इक्वेट करना है 60 minus 6 x equal to 12 minus 6 x equal to 12 minus 60 x equal to minus x equal to minus 48 divided by 6 minus से minus कट गया 48 divided by 6 कितना आ गया इसे पूछा था आउटपूट लेवल प्रोफित मैक्सिमाइजिंग आउटपूट क्या था एक्स था एक्स क्या आ गया मतलब 3 answer is the correct answer ठीक है इस तरह से आपने profit मैक्सिमाइजिंग वल्ला जो है numerical solve करना है अगर इस तरह का कोई और numerical आपने समझना है पूछना है तो आप को मैंट बोक्स ने बता दीजिए गया उस पर विएक वीडियो लेख किया होगी होगी लाक एक वीडियो थैंक य।